हेलो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों कैसी हो तुम से आप सबको क्ले के साथ खेलना पसंद है मुझे तो बहुत पसंद है तो आज आप और मैं मिलकर खेलेंगे क्ले के साथ ये दिखिए तेले हो मिकालेंगे इसके सभी शेप्स को क्या तुम मिन शेप्स को पहचानते हो पिताओ और फिर हम निकालेंगे क्ले को बाहर अरे वाफ इतने साए रंग बताओ फिर किस रंग से करें शुरुआत पिंक कलर मुझे तो ये पिंक कलर बहुत अच्छा लता है अर पिंक कल दो आए हो निकाले हो एम भाताइब लता है अर पिंक कल दो आए करेंगे के था खम दो लता है झाल झाल यह है स्क्वेर स्क्वेर यह है वालेट कलर तो बताओ वालेट कलर से हम क्या बनाएं बताओ बताओ क्या तुम बनाना चाहते हो एक ट्री या फिर एक बटरफ्लाई बताओ वालेट कलर यह है बटरफ्लाई की शेप का मौल्ड तो चलो बाकी का एक्स्ट्रा हम उतार देते हैं ताकि हमारी खुब शूरत सी बटरफ्लाई बनके बाहर आएं या तुमें बटरफ्लाई पसंद हो मुझे तो बहुत पसंद हैं बाकी की एक्स्ट्रा कें प्ले निकाल कर हम राइड पे रखेंगे और पिर निकालेंगे अपनी बटरफ्लाई बहुत थ्यान से धीरे से आराम से धीरे से यह हमारी खुब शूरत सी बटरफ्लाई निकल के बाहर आएं देखो देखो तिद्नी प्यारी लगेंगे अब हम इस बटरफ्लाई के लिए बनाते हैं एक प्रवी जानते हो बटरफ्लाई को फूल बहुत पसंद हो और बटरफ्लाई फूलों के जाकर उनका रश होती जा तुमने कभी अपने हज्यास तक बटरफ्लाई को देखा है यह है ग्रीन कलर प्री का कौंसा कलर होता है बताओ ग्रीन कलर तो हम बनाते हैं इस बटरफ्लाई के लिए एक ग्रीन कलर का प्री ग्रीन कलर तो बताओ इन सब में से कौन सी शेप है ट्री की शेप क्या तुम्हें यह ट्री लगता है या फिर यह क्या यह ट्री है बिल्कुल ठीक प्री लगाना और प्रीज हमारे इंवार्मेंट के लिए बहुत अच्छे होते हैं हमें अपने बर्दे पर हमेशा ट्रीज लगाने चाहिए और आपको अपने ब्रॉदर सिस्टल्स को भी बोलना चाहिए कि उपने बर्दे पर हमेशा ट्रीज लगाएं ताकि हमारा इंवाइर्मेंट हमेशा इतना अच्छा अच्छा बना रहे और सभी बर्ड्स को अपना घर भी मिले जैसे हमारे पास एक घर है तो चलो फिर सारी की सारी कले को अलग कर देंगे और फिर अपनी ट्री को निकालेंगे भीरे से अराम से भीरे से एक्टम आराम से बहुत ख्यान से अरे बाद देखो कितना च्छा री नितों के आया है बहुत खुब जूरत क्या ये बटरफ्लाई इस ट्री के पास जा रहे है बताओ बताओ तो आज हमने बनाया एक स्क्वियर जो की पिंक कलर का है एक ट्री जो की है ग्रीन कलर का और एक बटरफ्लाई जो बॉयलेट कलर की है बाई बाई बच्चो